बाबा बागेश्वर की कथा रुकवाने हाईकोर्ट पहुंचा वकील, जज ने लगाई फटकार, वीडियो वायरल। तहजीब सीखो सारी वकालत बंद हो जाएगी। सोमवार को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की जबलपुर खंडपीठ ने प्रदेश में bageshwar dham के धार्मिक आयोजन को रोकने के लिए दायर हुई दूसरी जनहित याचिका को भी खारिज कर दिया। यह आयोजन इसी महीने की 23 मई और 24 मई को जिला बालाघाट के गांव लिंगा स्थित रानी दुर्गावती महाविद्यालय मैदान में प्रस्तावित है। यह याचिका एक वकील द्वारा कथित आदिवासी संगठन की तरफ से लगाई गई थी, जिसमें आयोजन से उनकी धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप लगा था। याचिकाकर्ता ने सुनवाई के दौरान बेहद अभद्रता से बहस की, जिस पर कोर्ट ने उसे चेतावनी भी दे दी। इस बहस का वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में याचिकाकर्ता के वकील ने Dhirendra Krishna Shastri की कथा आदिवासियों के धर्मस्थल बड़ा देव भगवान के बजाय कहीं और कराने की मांग की। इस मांग पर जस्टिस विवेक अग्रवाल ने सवाल किया कि जहां अभी कथा होनी है वहां किस बात से आदिवासी लोगों की भावनाएं आहत होंगी और वहां की मान्यता क्या है। कोर्ट के सवाल पर याचिकाकर्ता के वकील कोई संतोषजनक जवाब नहीं दे पाए और इसी दौरान उन्होंने संविधान का हवाला दिया और जज पर अपनी बात न सुनने का आरोप लगाया। वकील ने कहा कि यह संविधान में प्रावधान है, वही तो बता रहा हूं, आप समझने को तैयार नहीं हैं। वकील के जवाब पर जस्टिस विवेक ने उन्हें ठीक से बात करने को कहा। हालांकि इसके बाद भी वकील ने कोर्ट में जज से कहा, आप सुनने को तैयार ही नहीं हैं, कुछ भी बोले जा रहे हैं। वकील के इन शब्दों पर जज ने उन्हें अवमानना का नोटिस जारी करने के आदेश दिए। जस्टिस विवेक ने कहा, आपको हाईकोर्ट में बहस करने का तरीका नहीं मालूम है, अपना जवाब आप नोटिस में दीजिएगा। जज ने आगे से गलत बहस करने पर वकील को जेल भेजने की भी चेतावनी दी। आगे इस वीडियो में जस्टिस विवेक ने वकील से सर्व आदिवासी समाज के बारे में पूछते हुए सवाल किया सवाल किया कि उन्हें बहस के लिए किसने अधिकृत किया। साथ ही कहा, ध्यान रहे जरा सी भी उल्टी सीधी बहस की तो यहीं से जेल भेजूंगा, वकालत खत्म हो जाएगी, तहजीब से बात करना सीखो, बदतमीजी करना भूल जाओगे सारी। तुम लोगों ने ये सोच लिया है कि बदतमीजी करके अपने आप के लिए बहुत बड़ी टीआरपी जमा कर लोगे। ये भूल जाते हो कि जिस दिन हमने जेल भेज दिया उस दिन सारी वकालत बंद हो जाएगी। तुम लोगों को सिखा कर भेजा जाता है कि बदतमीजी करो। जज ने वकील से माफी मांगने के लिए भी कहा। एक सवाल के जवाब में वकील ने खुद के हाईकोर्ट में साल 2007 से प्रैक्टिस किए जाने की बात कही। याचिकाकर्ता के नाम के तौर पर हेमलता दुबे और कर्नल हरनाम का नाम था। याचिकाकर्ता समूह सर्व आदिवासी समाज के अध्यक्ष के नाम के तौर पर सादे कागज में मंशाराम मरावी दर्ज था। जस्टिस विवेक ने संगठन के रजिस्ट्रेशन और लेटर हेड आदि के बारे में पूछा तो वकील ने रजिस्ट्रेशन होने पर कोर्ट में न लगाने की जानकारी दी। इस जवाब पर जस्टिस विवेक ने टिप्पणी करते हुए ऐसी याचिका को स्पॉन्सर पिटीशन कहा। आखिरकार हाईकोर्ट ने यह याचिका खारिज कर दी। जस्टिस विवेक ने वकील से रजिस्ट्रेशन लगाकर केस से फाइल करने की सलाह दी। साथ ही अंत में कहा, पक्षकार को बताइएगा कि हमारी गर्मी दिखाने की वजह से कोर्ट ने खारिज कर दिया। अपने आदेश में जस्टिस विवेक अग्रवाल ने इस बात का भी जिक्र किया कि तथाकथित सर्व आदिवासी समाज के वकील ने सवालों के जवाब देने के बजाय बेवजह की बहस की। आदेश के अनुसार अधूरे कागजातों के साथ पेश हुआ याचिकाकर्ता ये साबित नहीं कर पाया कि प्रस्तावित कथा से आदिवासी समाज की भावनाएं कैसे आहत होंगी। गौरतलब है कि Dhirendra Krishna Shastri 23-24 मई वाले इसी कार्यक्रम को रोकने के संबंधी एक याचिका 18 मई को जस्टिस विवेक अग्रवाल की बेंच ने खारिज कर दी थी। तब आदिवासी विकास परिषद के दिनेश कुमार ध्रुव की ओर से पेश हुए वकील प्रहलाद चौधरी ने कथा से आदिवासी क्षेत्रों के प्रभावित होने, आदिवासियों की मर्जी के विरुद्ध आयोजन होने, ग्राम सभा की अनुमति न होने और साल 2023 विधानसभा चुनावों को प्रस्तावित करने जैसी दलीलें दी थी। एडवोकेट चौधरी ने Dhirendra Krishna Shastri पर धार्मिक वैमनस्यता फैलाने का आरोप लगाया था। हिंदू धर्म को बढ़ावा देने वाले वीडियो के वायरल होने के बाद से bageshwar dham के महंत पंडित Dhirendra Krishna Shastri को फायर ब्रांड कथावाचक कहा जाने लगा। बीते कुछ समय पहले ही बिहार सरकार द्वारा उनके एक कार्यक्रम को रोकने का प्रयास किया गया था। खुद पर हो रहे इन सवालों पर टिप्पणी करते हुए धीरेन्द्र शास्त्री ने उस हाथी का उदाहरण दिया जिसके गांव में जाने पर कई लोग उसे केले, पूड़ी और तरह-तरह के पकवान खिलाते, गणेश मानकर उसकी पूजा करते हैं तो दूसरी तरफ आवारा कुत्ते भौंकने लगते हैं। कृपया हमारी वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।